नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jenny education पे, जहां पर आपको मिलेगी दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी।
आज हम बात करने वाले हैं ornof tablet के बारे में, जिसके अंदर ofloxacin और ornidazole एक्टिव इंग्रेडिएंट है। सो ornof tablet को कौन कौन सी बीमारी, डिजीज़ या डिसऑर्डर के treatment में यूज़ किया जा सकता है, इस tablet के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो, और क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए इसको यूज़ करते टाइम, इस tablet के बारे में पूरी डिटेल से हम बात करने वाले हैं।
उससे पहले अगर आप channel पर नए हो तो channel को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आइए जानते हैं इस ड्रग के क्या यूज़ है, कौन-कौन सी बीमारी, डिजीज़ या डिसऑर्डर के treatment में इस ड्रग को यूज़ किया जाता है।
तो बात करते हैं इस tablet के यूज़ के बारे में, आखिर कौन-कौन सी बीमारी, डिजीज़ या डिसऑर्डर के treatment में ये tablet यूज़ हो सकती है या डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। ornof tablet एक कॉम्बिनेशन medicine है जिसके अंदर दो एंटीबायोटिक है, ofloxacin और ornidazole. तो ये जो एंटीबायोटिक है ये हमारे शरीर में, बॉडी में अगर बैक्टीरिया की वजह से या पैरासाइट की वजह से अगर infection हो जाता है तो उस infection को रोकने के लिए यूज़ की जा सकती है। यानी शरीर में बैक्टीरिया की वजह से अगर infection हो रहा है या पैरासाइट की वजह से infection हो रहा है तो उस infection को, उस बैक्टीरिया को, पैरासाइट को किल करने के लिए, उनकी ग्रोथ को रोकने के लिए इस एंटीबायोटिक का यूज़ किया जा सकता है, इस ornof tablet का यूज़ किया जा सकता है। तो अब बॉडी में बैक्टीरिया की वजह से और पैरासाइट की वजह से बहुत सारे ऐसे infection हो सकते हैं, जैसे कि gynaecological infection, lungs infection, urinary infection, gastrointestinal infection. तो यहाँ पर जो गायनेकोलॉजिकल infection है जिसमें क्या होता है कि पैरासाइट या बैक्टीरिया की वजह से अगर infection हो जाता है, जैसे कि वजाइना और जेनाइटल जो ट्रैक्ट है उस पर इफेक्ट पड़ता है, तो गायनेकोलॉजिकल infection के treatment में इस ornof tablet को यूज़ किया जा सकता है। दूसरा लंग्स infection, यानी फेफड़ों में अगर बैक्टीरिया की वजह से या पैरासाइट की वजह से अगर infection हो जाता है तो उसके treatment में इस tablet का यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा यूरिनरी infection के treatment में भी इस tablet का यूज़ किया जा सकता है, जैसे कि यूरिनरी सिस्टम में जितने भी पार्ट्स होते हैं, जैसे कि किडनी, यूटेरस, अगर यूरिनरी ट्रैक्ट में अगर कोई infection हो जाता है या यूरिनरी सिस्टम में किसी पार्ट में बैक्टीरिया की वजह से या पैरासाइट की वजह से infection हो जाता है तो इसका यूज़ कर सकते हैं इस tablet का। इसके अलावा गैस्ट्रो इंटेस्टिनल infection, यानी इसके अंदर क्या होगा कि जो स्टमक और जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसमें अगर infection हो जाता है बैक्टीरिया की वजह से, पैरासाइट की वजह से, तब भी इस tablet का यूज़ किया जा सकता है, जैसे कि डायरिया के treatment में और डिसेंट्री के treatment में यूज़ कर सकते हैं। तो ये है यूज़ इस tablet के। ornof tablet को कहाँ कहाँ, कौन कौन सी बीमारी, डिजीज़ या डिसऑर्डर के treatment में यूज़ किया जा रहा है। तो बेसिकली यहाँ पर जो दोनों एंटीबायोटिक है, ofloxacin और ornidazole, ये क्या करती हैं, जो बैक्टीरिया या पैरासाइट है उनके infection को रोकती है, उन बैक्टीरिया को या पैरासाइट को किल करती है और उनको फर्दर ग्रो नहीं होने देती है। तो इस तरीके से इस tablet को इन इन infection के लिए या बैक्टीरिया या पैरासाइट की वजह से अगर infection होता है तब इसका यूज़ कर सकते हैं या डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब कर सकता है। अब इस tablet के बारे में और डिटेल से जान लेते हैं कि भाई इस tablet के अंदर क्या कंपोजिशन है, स्टोरेज कंडीशन क्या है, पूरी डिटेल से हम जान लेते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पर ofloxacin और ornidazole एक्टिव इंग्रेडिएंट है इस tablet के अंदर। ornof इस tablet का ब्रांड नेम है। कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं। Each film coated tablet contains, तो यहाँ पर जो tablet है ईच tablet, प्रत्येक tablet की फिल्म कोटिंग की गई है और इसमें ofloxacin as per Indian pharmacopoeia 200 mg present होता है और ornidazole as per Indian pharmacopoeia 500 mg present होता है। एक्सिपिएंट्स की बात करते हैं तो इसके अंदर एक्सिपिएंट क्वांटिटी सफिशिएंट है। कलर इसके अंदर क्या क्या ऐड किए गए हैं, कौन कौन से ऐड किए गए हैं। Colours sunset yellow, F C F and titanium dioxide as per Indian pharmacopoeia, ये कलर्स इसके अंदर यूज़ किए गए हैं। डोजेज के बारे में बात करते हैं as directed by the physician, यानी जो physician प्रिस्क्राइब करते हैं, physician बताते हैं, डॉक्टर बताते हैं, उनके अनुसार ही इसकी डोज का यूज़ करना है। फ्रिक्वेंसी भी क्या होगी, कितने टाइम में इसको यूज़ करना है, वो सारा जो डॉक्टर बताते हैं उनके अनुसार ही इसकी डोज का यूज़ करना है। Manufactured in India by Aristo pharmaceutical PVT Ltd, तो इसको अरिस्टो फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करती है। यहाँ पर क्वेश्चन भी दे रखी है, this drug may causes low blood sugar and mental health related side effect. अगर आप इस tablet का यूज़ करते हैं या कोई पेशेंट यूज़ करता है तो उनमें ब्लड शुगर लेवल जो है वो कम हो सकता है और mental health related side effect देखने को मिल सकते हैं। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों कि आप कोई भी medicine बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, pharmacist से भी कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपकी हेल्थ के लिए ये डेंजर हो सकता है। तो यहाँ पर एक और क्वेश्चन दे रखी है, keep out of reach of children, बच्चों की पहुँच से दूर रखना है, चाहे वो कोई भी medicine हो, सभी medicine को बच्चों की पहुँच से दूर रखनी चाहिए। स्टोरेज कंडीशन के बारे में बात करते हैं। Store at a temperature not exceeding 30 degree centigrade, protected from moisture. तो इसको 30 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर पर स्टोर करके नहीं रखना है और मॉइस्चर से बचा के रखना है। कुछ ड्रग ऐसी होती हैं जो मॉइस्चर की वजह से भी ख़राब हो जाती है, उनका डिटोरिएशन हो सकता है। शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन की ड्रग है ये, यानी आप इसको बिना डॉक्टर की सलाह के और उनकी प्रिस्क्रिप्शन के कहीं से भी नहीं ले सकते हैं। Caution, not to be sold by retail without the prescription of a registered medical practitioner. आप इसको बिना डॉक्टर की सलाह के और प्रिस्क्रिप्शन के कहीं से भी नहीं ले सकते हैं और आपको ये नहीं करना चाहिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है, इसलिए आपको कोई भी दवाई बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेनी है।
आइए जानते हैं इस ड्रग के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं।
अब बात करते हैं इस टेबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इस टेबलेट का अगर आप यूज़ करते हैं तो क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है जैसे कि nausea, loss of appetite, dizziness, headache. आपको उल्टी हो सकती है या भूख कम लगेगी, डिजीनेस, हेडेक हो सकता है, सिर दर्द हो सकता है। अब इस टेबलेट के बारे में और डिटेल से जानते हैं। यहाँ पर जो टेबलेट है ornidazole है, इसके अंदर ofloxacin है। ये काम कैसे करती है, कैसे अपना इफेक्ट शो करती हैं। सो, यहाँ पर ornof tablet combination medicine है जिसके अंदर दो एंटीबायोटिक है, ofloxacin और ornidazole. ofloxacin कैसे काम करती है, ये बैक्टीरिया की जो सेल होती है उसको डिवाइड होने से और रिपेयर होने से रोकती है। अगर बैक्टीरिया की सेल डिवाइड ही नहीं होगी, रिपेयर ही नहीं होगी तो फर्दर वो ग्रो नहीं कर पाएगी। तो ofloxacin बैक्टीरिया की सेल को डिवाइड नहीं होने देगा, रिपेयर नहीं होने देगा और बैक्टीरिया को किल कर देगा। दूसरा यहाँ पर ornidazole है जो कि पैरासाइट को किल करती है और यहाँ पर जो एनारोबिक बैक्टीरिया है जिसकी वजह से infection हो जाता है और आ, क्या होता है कि ये infection बढ़ता जाता है। तो ornidazole क्या करता है, उनका जो डीएनए होता है उनके डीएनए को ही ये डैमेज कर देता है। तो कुछ इस तरीके से ofloxacin और ornidazole अपने एक्शन शो करती हैं। अब बात करते हैं किन किन लोगों को इस टेबलेट का यूज़ करने से पहले सावधानियां रखनी चाहिए। स्पेशली जो प्रेग्नेंट वीमेन हैं और ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं उनको इस टेबलेट का यूज़ करने से पहले सावधानियां रखनी है, डॉक्टर से भी सलाह लेनी है। साथ ही साथ अब बात करते हैं इस टेबलेट को कैसे यूज़ करना है। तो ये जो टेबलेट है ये ओरल एडमिनिस्टर होती है, आप ओरली इसको ले सकते हैं और जैसा डॉक्टर बताते हैं, जैसा डॉक्टर एडवाइस देते हैं उनके अनुसार इसको यूज़ करना है। इस टेबलेट को पूरा लेना है, इसको च्यू नहीं करना है, क्रश नहीं करना है या ब्रेक नहीं करना है और जितनी डोज बताते हैं डॉक्टर उनके अनुसार ही इसकी डोज का यूज़ करना है और खाना खाने के बाद ही इसको यूज़ करना है। सो फ्रेंड्स, आज हमने बात किया ornof tablet के बारे में, इसके यूज़ कहाँ हो रहे हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं, क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, पूरी डिटेल से हमने आपको बताया है।
और दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कोई भी medicine बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। आप एक बार डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं, pharmacist से भी कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। सो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। channel को जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस channel पर आपको हमेशा ही ऐसी वीडियो मिलती रहेगी। Thank you very much for watching this video.